देश की सीमाहों पर न्युच्छावर होने वाले जाती धरम से उपर उठकर जिन जवानों ने अपना बलिदान दिया है अपने सुख को खोया है मैं उन सभी के परिवार वालों को शत्षत नमन करती हूँ सेल्यूट करती हूँ इन विरांगनाओं की बराबरी कोई नहीं कर सकता मैं इनका दर्ध बहुत अच्छे से समझ सकती हूँ और इसी कारण से जब मैं सीमाओं पर जाती हूँ निरिक्षन के लिए तो सबसे पहले मेरा करतव्य होता है कि मैं जीरो लाइन पर खड़े अपने सबसे छोटे रेंग के जवान के पास जाऊ और उस से दो शब्द मैं उसके मुख से सुनो ताकि मेरे मन को तसली हो कि वो सीमाओं पर किस हालात में डूटे कर रहा है किस हालात में वो खड़ा है और मेरे जाने से मेरे बात करने से उसका मॉरल अप हो उसका मॉरल उच्चा है इसलिए मैं सबसे पहले उसके पास जाना चाहती हूँ और उसी से ही जाकर के मैं बात करती हूँ एक छोटी सी घटना है अभी मैं जम्मू कश्मीर में पाकिस्तान बॉर्डर पर B.S.F. की हमारी एक ओक्ट्राइ बॉर्डर है उसका निरिक्षन करके आई थी तो जीरो लाइन पर एक जवान खड़ा हुआ था हमारे जवानों ने मेरे लिए पाकिस्तान की तरफ जो गेट है वो खोला और गेट खोल करके मैं पाकिस्तान की तरफ गई तो मुझे एक जवान खड़ा दिखाई दिया जिसके हाथ में कुछ नहीं सिरफ एक बैरीकेड पाइप लगा हुआ था लेकिन हमारा जवान बिना किसी हथियार के खड़ा हुआ था मुझे देख करके पड़ी हरानी हुई कि वो जवान बिना हथियार के कुछ हमारे बीच में नहीं है कोई फैंसिंग नहीं कुछ नहीं और खड़ा हुआ था जीरो लाइन पर तो मैंने जा करके सबसे पहले उसी से पुछा क्यों भाईया आप बताओ आप कैसे हो किन हालातों में ड्यूटी करते हो आप कैसा लगता है लेकिन वो जवान अपने मुझे कुछ बोल नहीं पाया उसका गला रूंद गया और आंसू उसकी आंखों से जर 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 गिरने लग गए तो मैंने पूछा मैंने का भाई तुम अगर इतना कमजोर दिल लग रख्या के यहां खड़े होगे तो हमारे देश का क्या होगा आप को कोई भी तकलीफ है आप मुझे बताइए इसी समय अगर आपका कोई आपको शारिरी तकलीफ है कोई ओफिसर आपको परिशान करता है या परिवार से आप किसी तरह से भी कोई परिशानी है तो आप मुझे बताइए लेकिन उसने ये कहा कि नहीं मैडम मुझे किसी चीज का दुख नहीं है मुझे आपको यहां देखकर के मेरे पास इतनी खुशी हो रही है कि ये खुशी के आँसों मेरी आँखों से चरजगी देए है कि मैं एक अपनी बहन को अपने पास देख रहा हूँ जहां कोई नहीं आता कोई परिंदा भी निखाई नहीं देता लेकिन उसके बात सुनकर के मुझे इतनी खुशी हुई और मैंने कहा कि भाया जो भी तकलीफ आपके परिवार में है आप मुझे बताईए क्यूंकि आप हमारी रक्षा करते हैं आपके परिवार की तकलीफ हमारी तकलीफ है आप आधी रात को भी आवास देंगे मैं आपके परिवार के पास ठड़ी हुई मिलूगी और वो जबान उसने कहा कि नहीं मेरी दो बेटियां है मेडम एक बेटी MBBS कर रही है दूसरी बेटी इंजीनिरिंग कर रही है वो बिल्कुल आपके जैसी है मुझे आप तो देख करके उनकी याद आ गई और मैं जरूर उन बेटियों से कहूंगा कि जब भी कभी तकलीब में हूँ तो वो आपसे संपर्ख करें और मैंने उनसे बादा किया है कि मैं किसी भी ज़वान के घर से अगर किसी भी कौने में देश के किसी भी कौने में कभी आवाज आएगी कभी पौन आएगा हमारे जैहिंद मंच की टीम पूरे देश भर में है सबसे पहले हमारी टीम उनके पास पहुँचेगी ये मैं जैहिंद मंच की राश्ट्रिय अध्यक सुरेश शर्मा जी की बात को आप तक पहुँचा रही है इस भव आएउजन के लिए taraf हुँचा राश्ट्रृ के लिए मैं गाजु पर्मा जी का बहुत बहुत धन्यवाद करती हूँ इनको शुब कामना यदि देती हूँ और बढ़ाई देती हुँ और उमीद करते हूं कि भविश्य में भी इसी तरह कारेक्रम को आयोज़त करे और इस तरह से हमारे देश के लिए कुर्बान होने वाले जो शहीद हैं उनके परिवारों को हर समय सम्मान मिलता रहे हम सब लोग आज एक संकल प्ले करके जाएं कि जो शहीद होते हैं उनके परिवारों को उस दिन तो बहुत लोग पूछते हैं मगर बाद में सब लोग भूल जाते हैं और वो बात पुरानी हो जाती है तो आप लोगों से मेरी ये अपील है कि आप उनको जो है इस गटना को भूलने ना दे उन परिवारों को भूलने ना दे आप उनको हमेशा याद रखें और जिस भी तरह की आप मदद कर सकें जिस भी रूप में कर सकें आप उन परिवारों की सहायता कीजिए उनकी मदद कीजिए और उनको प्रोथाहन देजिए तो ये मेरी आप लोगों से अपील है मैं खुद भी ये जो परिवार के लोग बैठे हैं, ये हमारे जो भाईयों को हो चुकी है, मैं इन विरांगनाओं को भी अपनी तरफ से काश्वासन देती हूं, कि मेरे लायक कोई भी काम हो, तो मैं 2400 घंडे तयार हूं, किसी भी समय मुझे ये अपना जो भी काम है वो बता सकती हैं, ये मेरा आप लोगों से वाहिदा है, इसके साथ ही ही,